हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं टाइप्स ऑफ टनल्स। दोस्तों कि आखिर में टनल्स कितने टाइप की हो सकती है। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला पॉइंट जो अगर मैं आपको बताऊं तो जो टनल्स है उसको हमने जनरली क्लासीफाई किया है अलग अलग वर्क के हिसाब से। जैसे कि आपके सामने अगर मैं बताऊं, पहले हम लोग tunnel का क्लासिफिकेशन देखेंगे पर्पस के हिसाब से कि आखिर में जो tunnel है हमारी वो किस पर्पस के लिए काम में आ रही है, मतलब कि किस काम के लिए हमने उस tunnel का कंस्ट्रक्शन कराया है। ठीक है, तो पहले जो क्लासिफिकेशन हम लोग देखेंगे दोस्तों वो क्या होगा, पर्पस। ठीक है, पर्पस के अंदर कौन कौन से टाइप की टनल्स रहेगी उसके बाद भी हम लोग करेंगे। सेकेंडली जो हम लोग बात करेंगे दोस्तों टाइप्स ऑफ स्ट्रेटा, मतलब कि जब हम लोग tunnel का कंस्ट्रक्शन किए हैं तो वो किस स्ट्रेटा के अंदर से tunnel का कंस्ट्रक्शन हुआ है, स्ट्रेटा जहां से हमारी tunnel पास हो रही है। ठीक है, जिस भी टाइप के ग्राउंड के अंदर हम लोगों ने tunnel बनाई है उसके अकॉर्डिंग भी हम लोग बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अगर बात करें थर्ड जो हमने जो tunnel का क्लासिफिकेशन किया है वो किया अकॉर्डिंग टू their position बोल सके या फिर अलाइनमेंट बोल सकते हैं कि आखिर में tunnel का अलाइनमेंट किस टाइप का है या फिर उसकी किस पोजीशन में tunnel हम लोगों ने बनाई है उसके अकॉर्डिंग भी tunnel का क्लासिफिकेशन हम लोग देखेंगे। ठीक है तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं बिल्कुल बेसिक से फर्स्ट टाइप का, that is पहले अगर हम लोग बात करें किसकी, classification of tunnel की बेस्ड ऑन the purpose, कि आखिर में किस पर्पस के लिए tunnel का यूज किया गया है उसके हिसाब से क्लासिफिकेशन हम लोग देखते हैं। दोस्तों सबसे पहला जो टाइप है tunnel का वो हो सकता है हमारा ट्रैफिक tunnel. क्या बोले, पर्पस के हिसाब से हमारा हो सकता है ट्रैफिक tunnel. ट्रैफिक tunnel से आप क्या समझते हैं, जैसे कि रोड के लिए आप बना सकते हैं, ठीक है, या फिर हम बोले रेलवे के लिए आप बना सकते हैं, या फिर बोले हम लोग पैदल यात्री जो होते हैं that is pedestrian, उनके लिए tunnel का कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। तो ये जनरली ये सारे जो है हमारे किसके अंदर आते हैं, ट्रैफिक टनल्स के अंदर आते हैं। दोस्तों इसके बारे में और हम लोग डिस्कशन करेंगे, लेकिन फिलहाल आप ये जान लीजिए कि जो हमारे पर्पस के हिसाब से tunnel का क्लासिफिकेशन है वो एक तो होता है ट्रैफिक tunnel एंड दूसरा हमारा हो जाएगा दोस्तों कन्वीनियंस tunnel. अब यहाँ पर कन्वीनियंस क्या होता है दोस्तों, कन्वीनियंस की अगर मैं बात बताऊं आपको तो ये किसी भी एक मटेरियल को, क्या बोले, मटेरियल को मटेरियल को ट्रांसफर करने के लिए इसका काम आता है। मटेरियल को one place to another place, मान लो इस पॉइंट पर कोई मेरे पास एक मटेरियल था जो कि लिक्विड फॉर्म में था, मान लो उसको मेरे को यहाँ पर बी पर भेजना है, तो इस चीज के लिए अगर मैं tunnel का यूज कर रहा हूं, that is मान लो वाटर को हम लोग इसके थ्रू पास कर रहे हैं, तो ये कन्वीनियंस tunnel हो गई। मतलब किसी भी मटेरियल को वन प्लेस से दूसरे प्लेस तक पहुंचाने के लिए अगर tunnel का यूज करते हैं तो उस पर्टिकुलर tunnel को कन्वेंस tunnel कह देते हैं। ठीक है, कन्वीनियंस का सिंपल सा मतलब मैं कह सकता हूं दोस्तों ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज होता है, ठीक है। किसी भी एक चीज को वन प्लेस से दूसरी प्लेस पर भेजने के लिए, ट्रांसपोर्ट करने के लिए हम लोग कन्वेंस tunnel का यूज करते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको क्लासिफिकेशन जो कि पर्पस के हिसाब से थे वो क्लियर हो गए होंगे कि दो टाइप के होते हैं, एक होता है ट्रैफिक tunnel, दूसरा होता है कन्वीनियंस tunnel. अब दोस्तों जो ट्रैफिक टनल्स आती है वो भी हमारी अलग अलग टाइप की हो सकती है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, सबसे पहले जो ट्रैफिक टाइप की tunnel होगी वो हमारी हाईवे tunnel हो गई, ठीक है। सेकंड इसी के अंदर बात करें दोस्तों तो हमारी रेलवे टनल्स हो गई। ऐसी टनल्स जो कि हाईवे के लिए बनाई जाती है, जिसके अंदर से हाईवे पास होता है। मानो ये कोई मेरी tunnel थी, इस tunnel के अंदर से अगर मेरा हाईवे, हाईवे मतलब कि रोड अगर पास हो रहा है, ये ऐसा कुछ है, तो ये मेरा क्या हो गया, हाईवे tunnel हो गई। अगर इस tunnel के अंदर से मेरी रेल्स पास होती है, that is अगर मैं यहाँ पर रेलवे पास कराता हूँ, रेलवे यहाँ से ट्रेन गुजर रही है, तो ट्रेन जहाँ से पास हो रही है उस tunnel को हम रेलवे tunnel कह देते हैं। या फिर दोस्तों ट्रैफिक tunnel में नेविगेशन, जो टनल्स नेविगेशन पर्पस के लिए यूज की जाती है उसको हम लोग नेविगेशन टनल्स कह देते हैं। ये हमारे किसके अंदर आ रही है, ट्रैफिक टनल्स के अंदर आती है। आगे अगर बात करें दोस्तों पेडेस्ट्रियन tunnel, जो कि पैदल यात्री के लिए होती है, हमारी पैदल लोग जो चलते हैं उनके लिए जिस tunnel का यूज किया जाता है उसको हम पेडेस्ट्रियन tunnel कह देते हैं। या फिर अगर आप बात करें दोस्तों सबवे tunnel हो गई, तो ये ये भी हमारी क्या एक प्रकार की ट्रैफिक टनल्स है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सामने मैंने आपको पांच टाइप की टनल्स बताई है जो कि हमारी कैसी है दोस्तों, ये हमारी ट्रैफिक tunnel है। अगर आपको कोई और भी ट्रैफिक टनल्स का एग्जाम्पल्स पता है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों कंक्लूड करता हूं, मैंने क्या बताया आपको अभी कि ट्रैफिक टनल्स हमारी अलग अलग टाइप की हो सकती है और वो कौन से टाइप की हो सकती है, जैसे कि हाईवे tunnel हो गया, रेलवे tunnel हो गई, नेविगेशन टनल्स हो गई, पेडेस्ट्रियन टनल्स हो गई, सबवे टनल्स हो गई, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको ये चीज यहाँ तक क्लियर हो गई होगी कि आखिर में हम लोगों ने टनल्स को कैसे क्लासीफाई किया। तो पहले टाइप का जो पर्पस में था उसमें मैंने आपको ट्रैफिक tunnel बता दिया। दोस्तों सेकंड जो इसी के अंदर that is purpose के अकॉर्डिंग हमने क्लासीफाई किया, तो उसके अंदर बात करेंगे कन्वीनियंस tunnel की कि आखिर में इसके कौन कौन से एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं वाटर सप्लाई tunnel, मतलब कि जिसका यूज हम लोग क्या करें, जिसका यूज वाटर सप्लाई करने के लिए करते हैं, वाटर सप्लाई करने के लिए करते हैं, ठीक है, उसको हमने क्या बोल दिया, लिए करते हैं, ठीक है। मतलब ऐसी टनल्स जिसका यूज वाटर सप्लाई करने के लिए करते हैं वो गई हमारी वाटर सप्लाई tunnel. इसी के अंदर आगे अगर बात करें दोस्तों हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर tunnel, ठीक है। आगे अगर बात करें कन्वेंस tunnel की तो दोस्तों सीवर tunnel, ठीक है, ये भी हमारी किसके अंदर आती है, कन्वेंस tunnel. इसका क्या काम होता है दोस्तों, एक प्लेस से जो सीवेज होता है सीवेज को दूसरे प्लेस तक ले जाता है, ठीक है, सीवेज को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है कौन, सीवर tunnel. या फिर मैं बोलूं ऐसी tunnel जिसका यूज एज ए सीवर किया जा रहा है उसको हम लोग सीवर tunnel कह देते हैं, ठीक है। आगे अगर बात करें दोस्तों tunnels for intake and conduit of public utilities, जिसका भी ऐसी tunnel जिसका यूज हम लोग पब्लिक यूटिलिटीज के लिए करते हैं उनको भी क्या कहा जाता है, कन्वीनियंस tunnel कह रहा है, ठीक है। Transporting tunnels in industrial plant, जो इंडस्ट्रीज होती है दोस्तों वहां पर जो भी इंडस्ट्री के अंदर जो मटेरियल होता है उसके लिए जो भी ट्रांसपोर्टिंग tunnel, जो भी ट्रांसपोर्टेशन के लिए जिन tunnel का यूज किया जाता है वो भी हमारी कन्वीनियंस tunnel के अंदर आती है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको क्या बताया, कन्वीनियंस tunnel के एग्जाम्पल्स बता चुका हूँ, ये सारे एग्जाम्पल्स होते हैं। अगर आपको कोई और भी एग्जाम्पल्स पता है तो आप मुझे कमेंट करें। इस पे दोस्तों मैं ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि जस्ट ये नाम है जो कि आपको पता होना चाहिए कि आखिर में कन्वीनियंस tunnel के अंदर कौन कौन से एग्जाम्पल्स आते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग आगे बात करते हैं दोस्तों tunnel का क्लासिफिकेशन। तो किसके हिसाब से बात करेंगे, based on type of strata, मतलब कि जिस ग्राउंड के अंदर आप tunnel बना रहे हैं वहां पर किस टाइप का स्ट्रेटा है। स्ट्रेटा मतलब या तो हार्ड हो सकता है या फिर अगर हम बात करें दोस्तों सॉफ्ट होगा आपका स्ट्रेटा। तो इसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने क्लासीफाई किया है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, based on the type of strata through which tunnel passes, tunnels are classified as. पहला जो टाइप अगर मैं बोलूँ दोस्तों तो tunnels in hard rock, hard rock के अंदर आप tunnel बना रहे हैं तो पहला टाइप तो ये हमारा हो गया है। दूसरा दोस्तों हो सकता है टनल्स इन सॉफ्ट रॉक, मतलब मान लो ये कोई हमारा ग्राउंड था, ठीक है, इस ग्राउंड के नीचे आपको tunnel का कंस्ट्रक्शन करना है, तो ये जो ग्राउंड है यहाँ पर या तो सॉफ्ट हो सकता है दोस्तों या फिर ये हार्ड हो सकता है। अगर आप सॉफ्ट ग्राउंड के अंदर tunnel बनाएंगे तो उसको क्या बोल देंगे, टनल्स इन सॉफ्ट रॉक, और अगर हार्ड के अंदर बनेगी आपकी tunnel तो ये हो जाएगी टनल्स इन हार्ड रॉक। मेरे ख्याल से चीज क्लियर हो गई होगी आपको। फिर बोल सकते हैं दोस्तों अगर लूज सैंड के अंदर आप tunnel का कंस्ट्रक्शन करेंगे तो वो हो सकती है tunnels in what, loose sand. Clear हुआ यहाँ तक। आगे अगर बात करें दोस्तों, अगर किसी ग्राउंड के अंदर आपको क्विक सैंड कंडीशन देखने को मिलती है तो वहां पर उसको बोलेंगे टनल्स इन क्विक सैंड। अब क्विक सैंड क्या होता है, मेरे ख्याल से आपको जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग में पढ़ाया गया होगा, आपको पता होगा। नहीं पता है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं इसको आपको सेपरेट तरीके से समझाऊंगा, ठीक है, यहाँ पर इंक्लूड नहीं करूंगा। फिर अगर बात करें दोस्तों ओपन कट टनल्स, एंड आगे अगर और भी इसमें बात करें तो tunnels in the river bed, तो ये सारे जो टनल्स है हमारे टाइप ऑफ स्ट्रेटा के हिसाब से हमने क्लासीफाई किए, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर कंक्लूड करूँ आपको तो क्या कहने का मतलब है कि जो स्ट्रेटा है, मतलब कि जैसे कि ग्राउंड की जो कंडीशन है, ग्राउंड की कंडीशन के हिसाब से हम लोगों ने यहाँ पर tunnel का क्लासिफिकेशन किया है।
ग्राउंड की कंडीशन के हिसाब से कि कौन से टाइप का ग्राउंड आपने यूज किया है। अगर हार्ड है, हार्ड रॉक्स के अंदर आप tunnel बनाए तो tunnels in hard rock, soft rocks के अंदर आप tunnel बना रहे तो tunnels in soft rock, loose sand के अंदर है तो tunnels in loose sand, quick sand के अंदर अगर आपने tunnel बनाई है तो tunnels in quick sand, open cut tunnels हो गए tunnels in the river bed, अगर रिवर बेड के अंदर आप टनल्स बना रहे हैं तो रिवर बेड टनल्स हो गया। ठीक है, मेरे ख्याल से ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। दोस्तों एक और जो क्लासिफिकेशन था वो था हमारा बेस्ड ऑन the position, या फिर बात करें अलाइनमेंट, कि tunnel का कैसा अलाइनमेंट है या फिर उसकी क्या पोजीशन है, उसके हिसाब से हम लोग बात करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें पोजीशन और जो इसके अलाइनमेंट है उसके हिसाब से, तो टनल्स हमारी अलग अलग टाइप में क्लासीफाई है। जैसे कि आप देख सकते हैं स्पाइरल tunnel है, सेडल एंड बेस tunnel है, tunnel ऑफ स्पर tunnel है एंड स्लोप टनल्स है। तो ये जो है हमारे, ये क्लासिफिकेशन किसके अकॉर्डिंग है? ये क्लासिफिकेशन दोस्तों अकॉर्डिंग है अलाइनमेंट के, ठीक है, या फिर मैं बोलूं पोजीशन के, कि किस पोजीशन पर आपकी tunnel बनी हुई है। अब इनको दोस्तों हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, that is classification of tunnels on the basis of the position और अलाइनमेंट, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो देखना पड़ेगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसको हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को कंक्लूड करता हूं। मैंने आपको क्या क्या बताया, मैंने आपको tunnel के क्लासिफिकेशन बताया है कि tunnel को हमने क्लासीफाई किया है। सबसे पहली बात तो अलग अलग टाइप के अंदर ऑन the basis of, पहले अगर बात करें सबसे पहला तो जो क्लासिफिकेशन हमने बात किया था किसके हिसाब से, पर्पस के हिसाब से। फिर हमने देखा टाइप्स ऑफ स्ट्रेटा के हिसाब से, या फिर फिर हम बोले हमने लास्ट में जो क्लासिफिकेशन देखा है वो देखा है किसके हिसाब से, बेस्ड ऑन the position या फिर अलाइनमेंट ऑफ the tunnel. जिसे कि आप यहाँ पर ये सारे टाइप के देख सकते हैं। ट्रैफिक tunnel और कन्वेंस tunnel हमारी बेस्ड ऑन the purpose हो गया। फिर ट्रैफिक tunnel के एग्जांपल्स मैंने आपको बताए, then उसके बाद कन्वेंस tunnel बताया, कन्वेंस टनल्स के फिर एग्जांपल्स मैंने आपको बताए। Then हमने टाइप्स ऑफ स्ट्रेटा के हिसाब से tunnel का क्लासिफिकेशन किया। इसके बाद हमने बात की दोस्तों उसके पोजीशन या फिर अलाइनमेंट के हिसाब से। I hope ये चीज यहाँ तक आपको क्लियर हो गई होगी। सो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो जरूर देखें। Thank you.